नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का factualreport में। काला धन इस शब्द का जिक्र आते ही आपके मन में सबसे पहले Swiss Bank का नाम आ जाता होगा। Swiss Bank को दुनिया भर के तानाशाहों, भ्रष्ट राजनेताओं, अधिकारियों और कारोबारियों की सबसे सुरक्षित तिजोरी माना जाता है। बीते कई दशकों से Swiss Bank भारतीय राजनीति का भी केंद्र रहा है। Swiss Bank में भारत के सबसे बड़े खाते धारकों की फर्जी लिस्ट भी काफी वायरल हुई है। भ्रष्टाचारियों के बीच इस बैंक की इतनी इज्जत को देखते हुए हर किसी के मन में यह ख्याल आता है कि भला ये Swiss Bank क्या है, बैंक में कितना पैसा रखना होगा, Swiss Bank में पैसे रखने के लिए बैंक को कितना चार्ज देना होगा, इस बैंक में पैसा रखना दुनिया भर में सबसे सुरक्षित क्यों है। आगे जानते हैं इन्हीं सवालों के जवाबों के बारे में। आखिर Swiss Bank क्या है? स्विट्जरलैंड में पहले बैंक की स्थापना सन 1713 में हुई थी। फिलहाल स्विट्जरलैंड में करीब 400 से अधिक बैंक कार्यरत हैं। ये तमाम bank Swiss federal banking act के गोपनीयता कानून के सेक्शन 47 के तहत बैंक अकाउंट खोलने का अधिकार रखते हैं। लेकिन हम जिस Swiss Bank की चर्चा करते हैं वह दरअसल यूबीएस यानी यूनियन बैंक ऑफ स्विट्जरलैंड है, जिसे पूरी दुनिया में Swiss Bank के नाम से जाना जाता है। इसकी स्थापना सन उन्नीस सौ अट्ठानवे में यूनियन बैंक ऑफ स्विट्जरलैंड और Swiss Bank कॉरपोरेशन के विलय के बाद हुई थी। ये विश्व की टॉप तीन बैंकों में से एक बैंक है। इसका मुख्यालय स्विट्जरलैंड के जूरिक और बसेल में है। आखिर कैसे काम करता है Swiss Bank? Swiss Bank भी वही काम करती है जो दूसरे बैंक काम करते हैं, सिर्फ इन बैंकों के नियम और काम करने के तरीके थोड़े अलग होते हैं। स्विट्जरलैंड के बैंक सन 1713 से चले आ रहे हैं। यह बैंक सीक्रेसी के कानून का सख्ती से पालन करते हैं। बैंक खाता धारक की कोई भी जानकारी शेयर नहीं करता था, यहाँ तक कि स्विस सरकार के साथ भी नहीं। सन 2017 में विश्व भर ने स्विट्जरलैंड पर दबाव बनाया और इस कानून में ढील कराई। अब अनुबंध करने का सिस्टम बन गया है। स्विट्जरलैंड का जिन देशों के साथ अनुबंध है उनके साथ वह सारी जानकारी साझा करते हैं। क्यों है ये दुनिया की सबसे सुरक्षित तिजोरी? Swiss Bank को काले धन का स्वर्ग कहा जाता है। आपके मन में सवाल आएगा कि जब देशों की सरकार को इसका पता है फिर भी वह कुछ क्यों नहीं कर पाती हैं? इसका जवाब है यहाँ का सीक्रेसी कोड। Swiss Bank के नंबर्ड अकाउंट को सबसे सुरक्षित तिजोरी माना जाता है। नंबर्ड अकाउंट किस व्यक्ति का है इसका पता बैंक के आम कर्मचारियों को भी नहीं होता है। बैंक खाता धारक को एक चार डिजिट का नंबर और आगे अपने मन का नाम अलॉट कर देता है।
उसका असली बैंक अकाउंट नंबर और नाम बैंक के पास गोपनीय रहता है। हालांकि बैंक के आला अधिकारी इसका पता लगा सकते हैं। Swiss Bank में अकाउंट कैसे खुलता है, जानते हैं इसकी प्रक्रिया के बारे में। Swiss Bank में खाता खोलने की प्रक्रिया की बात करें तो भारत में एसबीआई में खाता खोलने से भी आसान प्रक्रिया Swiss Bank में अकाउंट खोलने की है। आप घर बैठे-बैठे भी Swiss Bank में अकाउंट खोल सकते हैं। यहाँ तक कि यूबीएस जैसे बड़े-बड़े बैंक आपको ईमेल के द्वारा भी खाता खोलने की सुविधा प्रदान करते हैं। इंटरनेट पर भी ऐसी कई कंपनियां हैं जो आपको Swiss Bank में खाता खोलने में मदद करती हैं। Swiss Bank में खाता एक्टिव रखने के लिए कितना रखना होता है मिनिमम बैलेंस? यूबीएस की वेबसाइट के अनुसार इसका मिनिमम बैलेंस एक लाख डॉलर यानी 80 लाख रुपए के आसपास होता है। अकाउंट पर 300 डॉलर यानी तकरीबन चौबीस हजार रुपए का मेंटेनेंस चार्ज भी लगता है। यानी ब्याज तो भूल जाइए, आपको अकाउंट रखने के लिए 300 डॉलर देने होंगे, ठीक वैसे ही जैसे हम लॉकर का चार्ज देते हैं। आखिर Swiss Bank में खाता खोलने के लिए क्या-क्या दस्तावेज चाहिए? Swiss Bank में खाता खोलने के लिए आपको चंद दस्तावेज चाहिए होते हैं, जैसे पासपोर्ट, यानी पासपोर्ट की कॉपी बहुत ज़रूरी है। आपकी संपत्ति से जुड़े डॉक्यूमेंट, यानी कि आपके पास कितना पैसा है, आपके पास कितनी प्रॉपर्टी है, आपके पूर्वज क्या करते थे, ये सारी जानकारी देना जरूरी है। आपकी जमा के मूल स्रोत के प्रमाण, यानी जो जो आपके अकाउंट है और जो प्रॉपर्टी है उसके ओरिजिनल डॉक्यूमेंट की कॉपी आपके पास होना बहुत ज़रूरी है। साथ ही साथ आपके जितने डिपॉजिट्स हैं उनकी जानकारी आपके पास होना बहुत ज़रूरी है। क्या Swiss Bank किसी को भी नहीं देता है जानकारी? सही मायनों में अब Swiss Bank पहले जैसे सुरक्षित नहीं रहे हैं। अब स्विट्जरलैंड के साथ भारत ने एक खास अनुबंध कर लिया है। इसके मुताबिक स्विट्जरलैंड अपने बैंकों में पैसा जमा करने वाले भारतीयों और कंपनियों की जानकारी भारत से साझा करेगा। यह अनुबंध सन 2018 से लागू हो गया है। हालांकि भारत सरकार किसी भी ऐसे बैंक अकाउंट की डिटेल नहीं मांग सकती है जो सन 2018 से पहले स्विट्जरलैंड में खोले गए थे। आखिर Swiss Bank किसे दे सकते हैं अकाउंट के बारे में जानकारी? खातेदार की मृत्यु पर Swiss Bank केवल उसकी संपत्ति के सच्चे वारिसों को ही खाते की स्थिति के बारे में जानकारी दे सकते हैं। वो ऐसे पति या पत्नी को भी जानकारी दे सकते हैं जिसके पास अदालत से अधिकार है कि उसे अपने जीवन साथी के खाते की स्थिति जानने का अधिकार है। तो दोस्तों, यह थे Swiss Bank से जुड़े कुछ इंटरेस्टिंग फैक्ट। उम्मीद करता हूं आपको वीडियो काफ़ी पसंद आया हो। प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। बहुत बहुत धन्यवाद।